कि लाइक काई सेड अपन एल्गॉरिफम्स पढ़ रहे थे और अपन एल्गॉरिफम्स में इटरेशन पर आ गए थे जहां मैंने आपको थोड़ा बहुत लूप्स के बारे में बताया था उसी उन्ही लूप्स को अगे अगे कंटिन्यू करते हैं और प्राक्टिकल एक्जाम jet Tabii ओसी थे बना थाग फिस्फिल प्राइए अपको आपको चेक करमा एक्यफन तक्रीन एंसें पु प्रullah को साथन मुल्तिपल्स of आपको algorithm यह दी गई है तो इसको कैसे करेंगे प्लीज help करें मुझे अपने चाट में step one हमेशा step two मैं एक variable लेता हूँ और इसको मैं set कर देता हूँ फाइब से ठीक है अपना multiple कहां से स्टार्ट होगा अपना multiple कहां से स्टार्ट होगा अपन को पता है तो कुछ रीड करने की जरूरत है यह थी कि है अपन लूप लगाएंगे तो लूप लगाने के लिए अपने क्या लिखें आप इसको इफ से भी कर सकते हो आप इसको वाइल से भी कर सकते हो आपकी चोईस है राहूल ने एक class miss कर दिया राहूल अपनी last class हुई नहीं ती कल जो class थी वह हुई नहीं थी सो डोंट वरी और अगर पुछ मिस हो भी गया तो अभी जो मैं बता रहा हूं उसको फॉलो करो आपका रिविजन हो जाए डोंट वरी कि बिल्कुल सही आयूशी ने बिल्कुल सब्सक्राइब वाइल कि एनी इस लेस देन इकुल्स 200 जब तक एनी सो या उससे छोटा है तब तक अब अनको क्या करना है कर आते जाना है एनी को और उसमें 5 एड करते जाना है एक तो आप 5 बाद में भी एड कर सकते हो या फिर यहाँ भी लिख सकते हो इस यॉर चोहई प्leकौयश एनी के अंदर ही मैंはは I would करते जा रहा हूं कि इससे एनी इंक्रीमेंट होता जाएगा और प्रिंट होता ही जाएगा जैसे मेरा सारा काम ओबर हो गया step 4 हो जाएगा stop कि एक एंड वाइल मैं हर बार लिखना भूल जाता हूं एंड नवीन ने अलकुल सही बताया तो यह आपका फाइफ की टेबल हो गई जो हंड्रेट तक जा रही है आप इसको किसी भी नंबर की टेबल से बना सकते हैं चलो इसी प्रोग्राम को अपन करते हैं यह प्रोग्राम आपको यह अपने अल्गॉर्थम समझ में आगए तो प्रिंट इसको जब तक आप नोट करें मल्टी लिकेशन टेबल ऑफ एन यह थोड़ा और ज्यादा मीनिंग्फुल सवाल है सवाल यह कह रहा है कि अपने को अल्गोरिफम बरानी है जिसमें अपने को एन नंबर इन्पॉट लेना है और उसकी मल्टी लिकेशन टेबल जनरेट करने हैं अब, आपको पता है मल्टी लिकेशन टेबल जाद तब 10 तक चलती है कोई भी नंबर है but per 10 तक ही अब मुझे multiplication टेबल चाहिए तो मैं एक variable declare करता हूँ अपने multiply कहां से करते हैं हमेशा one से करते हैं तो मैंने एक i variable लिया है उसको one set करती है अब इस i को मैं आगे बढ़ाता जाओंगा और n से multiply करता जाओंगा अपनी multiplication table आ जाएगी ठीक है न तो यही एम है मेरा step 4 अब इसको ऐसे भी कर सकते हूँ जैसे previous if i is greater than 10 देन go to step मैं step अभी blank छोड़ रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं कौन सा step है इसको नीचे ले आता हूंगा step 5 मैंने एक variable लिया है product equals to n into i किसी भी step समझ नहीं है मुझसे पूश लेना उसी समय मैं आपको जवाब दे दूँगा ठीक है product क्या होगा n into i n इस समय क्या है कोई भी एक मेरा random number है जैसे मान लो तो six तो six i क्या है one तो अब step six क्या होगा print product step seven होगा अब मुझे आई को आगे भी बढ़ाना है ठीक है ना आई को आगे भी बढ़ाना है तो आई आई प्लस कि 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 अशी ने मुझसे पूचा है चार पांच classes अटेंड नहीं कर पाएं था चार पांच ही तो क्लासे होई है अपनी और गित्ते से ज़दा कुछ हुआ ही नहीं है कि मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आप आज जो मैं बता रहा हूं उसको स्लोली अब्जॉब करो उसको फोकस करो कोई लाइन समझ नहीं आती है मुझसे पूचो रिविजन अपन जरूर करेंगे once we are done with the theory part अभी अपन सिंपल इंग्लिश में छोटी वो टास्क परफॉ तो अपन यही सीख रहे है यतन ने पूचा है रीड क्यों किया यतन अगर रीड नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि कौन से टेबल की मल्टिप्लिकेशन निकालने कौन से नंबर का मल्टिप्लिकेशन एन जो है वो कुछ भी हो सकता है वान टू त्री फोर फाइ यहां six लिखता हूं तो यहांपर क्या हो जाएगा six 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 का मल्टिप्लिकेशन करेगा हालागे step अभी इन करेक्ट है पर मैं आपको आइडिया दे रहा हूं कि एन यहां पे अगर मैं लिख रहा हूं तो मल्टिप्लिकेशन टेबल किसका होगा है ठीक है एक लगाना पड़ेगा इससे क्या होगा 45678 जंप 45678 जंप एक फॉल्ट मैंने की है जो मुझे अभी रियलाइज हो रही है आपको यह फॉल्ट मुझे बतानी है अगर आप ध्यान दे रहे हो तो आपको आइडिया होगा और यहां जो स्टेप फॉर में लिख रगाए ना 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 यहां लिख दिया अगर मेरा आई की वेल्यू टैन से बड़ी हो रही है तो गो टू स्टेप नाइन स्टॉप हो जाएगा अगर आई की वेल्यू टैन से बड़ी होती है तो गो टू स्टेप नाइन और नाइन आ जाएगा नवीन सेनी ने कहा एंड इफ नवीन अपन स्टेप्स यूज़ कर रहे हैं एंड इफ फिलाल रिक्वाइड नहीं है अबर आप लगा सकते हैं ठीक है चलो मैं तुम्हें बताता हूं इस स्टेप में प्रॉब्लम है सिक्स्थ वाले स्टेप मैंने इस स्टेप को लूप के अंदर लिखा है तो जितनी बार ये स्टेप रिपीट होगा उतनी बार ये प्रॉडक्ट प्रिंट होगा क्या सही है ये बताओ हाँ है ना बिल्कुल रिप्लेस तो क्या रिप्लेस करेगा आजकल क्या बात है बागी सारे जन्ने बस क्या फोन चालू करके चलेगा है कि इदर उदर वाइमाइन नोट सिंग अनी इंटरेक्शन बताओ अगर ये ये अल्गॉर्थम बिल्कुल सही है थिन वी कन मूवँ अन आजकी यू इव इस इस वह थिस चारेक्ट और नॉत एक मिनट ने बिल्कुल सभी जवाब दिया है मुझे पर अभी जवाब बताऊंगा सर लूप के अंदर ही तो आएगा बिल्कुल सही प्रतम लूप के अंदर ही तो आएगा अज़िए गोटू वाली टेबल थोड़ी हार्ड है इसको आप वाइल से भी कर सकते हो यातिन बिल्कुल सही नवप्री मुझे यही आंसर चाहे था लूप के अंदर मैंने इसको इसलिए लिका है ताकि प्रोड़क्ट पार बार प्रिंट हो अगर मैं इस प्रोड़क्ट को स्टेप 6 को स्टेप 8 के बाद ले जाता हूं तो वो सिर्फ एक ही बार प्रिंट करेगा रिजल्ट को और वो होगा लास्ट क्या इंटू 10 जैसे एन अगर 6 है तो 60 इंटू 10 60 एक बार ही रिपीट होगा बिल्कुल सही हम हापी कि आप लोग द्यान दे रहे हो लक्ष इसकी जगह नीचे कर दो नहीं लक्ष आपको सिर्फ टेस्ट कर रहा था आप लोगों को कि कौन द्यान दे रहा है कौन नहीं दे रहा हो नीचे नहीं जाएगा बिल्कुल सही जगह है वो रोहित ने बुला है सर मेरी फर्स प्लस है रोहित अपने कुछ नया नहीं पड़ा है अपने आशी को भी यही बोला था आप पता नहीं सुन रहे थे नहीं सुन रहे थे जो आप मैं अभी आपको बता रहा हूँ सवाल पढ़ो ध्यान से क्या है टू प्रेंट मल्टिप्लिकेशं टेपलिटल उपेंड इसमें क्या सील नहीं करताू कि यामडो ठीमम्री टेबल नहीं आती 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 है ना बस उनको मैं स्टेप मुन से टीमिटलिख्ल ईंग्लिश में आए तो इस तरह से आप मल्टिब्लिकेशन टेबल जनरेट कर सकते हैं चलो एक लास्ट कुशन और कर सकते हैं राइट प्रोग्राम टू राइट अल्गॉरिथम टू कैलकुलेट एक टोरियल ओफ नंबर एक टोरियल बताएने गया होता है तो बताएगा फूर का टोरियल गया होता है हम् तो यस क्या है calm को यह में सवाल यह है हाँ में जेर्बरगाश साही जवाब दिया है हम्टने रिजल्ट बताये मुझे रिजल्ट है zar COR प्रॉसेस चाहिया इस ईकवर प्रासे वाल ओपन जो टास्क कर रहे हैं वह पन्प्यूटर को आपन सिखा रहे हैं वो सिखाने के लिए हमको भी प्रॉसेस पता होना चाहिए रिजल्ट में तो जब आप 24 आपने कहा वो कैसे आया वो कैसे आया आपने क्या किया आपने किया 4 into 3 into 2 into 1 आप इसको उल्टा करो या सीधा करो एक ही बात है आपने मल्टिप्लाइ किया है एक पर्टिक्लर नमबर को तो वो नमबर मान लीजिए n है मुझे n का फेक्टोरियल निकालना है आपको बता है n का फेक्टोरियल होता है n into n-1 into n-2 ऐसे चलता जाता है कब तक बन तक अब इसको मल्टिप्लिकेशन के इच्छी बात है कि यह और सोस्येटेव होती है कि a into b लिखो या b into लिखो एक ही बात है तो चलिए अपन इसी फेक्टोरियल के प्रोग्राम को या अल्वारिथ्म को बना के देखते हैं कोई मुझे बताएगा step 3 क्या होगा कि एन फेक्टोरियल केल्कुलेट करना है कि वट इस स्टेप 3 इतना सन्नाटा क्यों है भाई आज है प्रकाश read and नहीं यूज करेंगे step 3 अपना यही है तभी तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे read n again step 4 while I step 4 को बिताएगा while मैं complete नहीं कर रहा हूँ factorial is greater than n नहीं रामरतन ऐसा नहीं होगा factorial तो result है मेरा while मैं क्या कर रहा हूँ देखो n is greater than equal to n is greater than 0 जब तक n 0 से बड़ा है तब तक factorial equals to factorial into n जैसे 4 है तो 4 बड़ा है 0 से तो 1 into 4 और इसका result factorial में आ जाएगा आप देखो मैंने 0 से बड़ा लिखा है तो मैं n को negative करूंगा n-1 टीक है इस तरह से यह आपको fourth step समझ में आ है once i am done with the calculations ऐसे मैं n को घटाते जा रहा हूँ देखरे हो आप मैंने क्या किया step 3 में factorial को one set कर दिया मैं यहां उपर लिख देता हूँ factorial को मैंने one set कर दिया और मान लीजिए for example n की value है 5 ठीक है तो while n is greater than 0 5 बड़ा है 0 से बिलकुल तो factorial equals to factorial into n तो factorial equals to factorial into n क्या है 5 और factorial क्या है 1 तो मेरे पास factorial की value क्या हो गई screen पर नजर रखें 5 फिर मैंने किया n equal to n minus 1 तो 5 में से अगर 1 गया तो 4 बचा और फिर यह चेक करेगा वाइल 4 is greater than 0 it is 0 तो factorial equals to factorial पुरानी value into n जो की है 4 तो नई value factorial की क्या हो गई 20 और n equal to n minus 1 4 से हो गया 3 3 greater than 0 true factorial equal to factorial into n factorial into 3 ठीक है कितना हो आई है 60 60 और फिर n की value कम हुई 3 minus 1 2 2 उपर गया क्या 2 0 से बड़ा है बिलकुल है तो factorial equals to factorial into n 60 into n की value है 2 जो की calculate हो के आगई 120 नफ्रीत और नई नफ्रीत मैंने while use किया मैंने while use किया और दिव्या step 4 ही बता रहा हूं दिव्या मैं इतनी देर से आप note करो और फिर n की value हुई 1 क्या 1 0 से बड़ा है बिलकुल है तो factorial equal to factorial into n 120 into 1 कितना होगा यह तो 120 होगा और n minus 1 तो 1 minus 1 0 क्या 00 से बड़ा है न तो यह कभी अब अंदर आएगा नी और next step पे जाएगा जो की होगा step 5 print result किसमें है मेरा factorial और thank you नवीन once again and why हमेशा भूल जाता है क्या मतलब क्या है step 6 स्टेप सिक्स सुदेंट सो तुम मुझे याद दिला देते हो stop हो गया result सर 0 की जगह वन नहीं रख सकते बिलकुल लिख सकते हैं प्रतम बिलकुल लिखो क्योंकि 1 से multiply करने के बाद कोई फर्क ना पड़ता ठीक है ना 1 से multiply करेंगे तो result में कोई difference नहीं आता इसलिए जब मैंने 2 से multiply किया था तो 120 आ गया था उसके बाद में 1 से multiply करूं न करूं कोई difference नहीं आता पर यह तो क्या है मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि आपन देको को एक ही बार रिपीट करना है और इसकी स्टेट्मेंट्स को एन ग्रिदन वन से रिपीट होगा ठीक है चलो में से मेरा एक सवाल दो अगर यहां पर फ्रेक्टोरियल को वन की जगह मैं जीरो कर देता हूं तो क्या हो ना चैट में बताओ येस जय प्रकाश यतिन समय बिल्कुल सब सही कह रहे हो मैंने 0 कर दिया है तो आप किसी भी नमबर को कितनी बार भी मल्टिप्लाय कर दो 0 से result is 0 तो देखो आप variable को value देना कितना जरूरी है ठीक है न वैरिएबल को value देना कितना जरूरी है इसलिए make sure कि आप variable को correct value सभी स्टूडेंट्स बिल्कुल सही हैं जिन्होंने जवाब दिया है तो ओपफ़ली आपको ये पूरा का पूरा समझ में आया होगा यहीं काम करेगा की मानन की चोटा नंबर लेते हैं इस ऐस ऐसे फरिया चाहिए जिनको समझ नहीं आया था फ्लीस नोट करें योडिया कर चाहिए तो स्टर्टिंग की विसीन यूरिया यह मेरे step 123 है, ठीक है, मैं इनको कर रहा हूँ, delete, यह step 123 मैंने यहां पर उपर लिख दिये, खतम, आज आते हैं step 4 पे, जब तक n, बड़ा है 1 से, है न, बड़ा है न, तो अंदर आएगा, factorial equals to factorial into n, तो factorial की value क्या हो गई, 4, और n equal to n minus 1, तो अब 4 से क्या हो गया, 3, 3 1 से बड़ा है, बिलकुल, तो 4 से मैं क्या multiply करूँगा, 3, result आएगा 12, और फिर n equal to n minus 1, यह हो गया 2, 2 1 से बड़ा है, बिलकुल, तो इसको मैं multiply करूँगा 2 से, और result आएगा 24, फिर, 2 minus 1, 1 is greater than 1, नहीं, it is false, 1, 1 से बड़ा नहीं है, वो इसके equal है, तो यह false हो गया, और मेरा result 24 पे रुख गया, तो this is your, और फिर मैंने step 5 में print करा दिया, फेक्टोरिया, ठीक है, तो इस तरह से आप कर सकते, राहूल मुझे उमीद है आपको यह step समझ में आए होंगे, और इस तरह से आप फेक्टोरियल कालकुलेट कर सकते, यह सबसे common questions थे, जो अपन ने किये थे, और इसका मतलब यह नहीं कि यही limited questions है, मैं आपको हमेशा यही suggest करूँगा कि जो भी program आप बनाते हैं आने वाले time में, उसका algorithm भी जरूर practice करें, अगर आपसे program बन रहा है, तो algorithm भी easily बन जाएगा, क्या होते हैं, steps ही तो होते हैं, बलकि programming जादा hard है, algorithm से, अगर आपसे algorithm बन रहा है, तो program भी बन जाएगा, तो चलिए with this particular question, अपना algorithm part या pseudo code part clear होता है, और अब अपन move on करते हैं towards diagram, या मैं कहूं, flowchart, अभी जो अपनने काम किया न, वो pseudo code था, उसमें अपने English like sentences लिखिये, अपने problem को solve करने के लिए, जो task अपनने perform किया था, उसको step wise अपनने format में लिखा, अब अपन flowchart की बात करेंगे, जो students कह रहे हैं कि सर, first time आया है, या कोई भी reason है, उन्हें समझ नहीं आया है, तो flowchart is a very good way to revise, क्योंकि दोनों में difference सिर्फ यही है, कि flowchart is nothing but a pictorial representation of the algorithm, steps वो ही है, सब वो ही है, बस अब आप diagram यूज करो, ठीक है, diagram हम एगर exam में, हम pencil और scale से बनाएंगे, बिल्कुल neat and clean, बाकि roughly तो आप जैसे आप बनाएं, इसमें flowchart के अंदर symbols यूज होते हैं, और यह symbols predefined है, यूनिवर्सल हैं, और यह जो symbols, सबसे common symbols हैं, वो यह रहे, screen पे आपके सामने, तो देखिए, सबसे पहला symbol होता है, terminal, यह जो terminal होता है, यह आपके, यह represent करता है, आपके flowchart का start या फिर stop, यह जो terminal है, यह start-stop represent करता है, input-output parallelogram से represent करते हैं, अगर आपको read करना है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर आपको read करना है, या write करना है, या print करना है, या input लेना है, तो वो सब किसमें होता है, parallelogram, processing, किसी भी तरह की calculations, या expression evaluations, अपन processing में करते हैं, फिर होता है, अपना decision, decision में अपन या तो loop की मदद लेंगे, जो अभी अपन ने पढ़ा iteration या फिर selection, if else, तब अपन decision box यूज करते हैं, और यह इन चारों को connect करने के लिए अपने पास flow lines होती है, connector, कई बार क्या होता है, कि देखो flow chart क्या है, टॉप से bottom diagram, क्या है, टॉप से bottom, पेज भर जाता है कई बार, तो अपन चाहते हैं कि continue करें, तो अपन connector यूज कर सकते हैं, जैसे कि मेरा page यहाँ particular, इस particular line पे, let's say, एक मिनट, यहाँ मेरा page खतम हो जाता है, मैं flow chart बनाते बनाते, यहाँ पे मेरा pending रह गया, तो मैं क्या करूँगा, connector की मदद से उसको आगे continue कर सकते हैं, ठीक है न, यह flow charts होते हैं, और भी symbols होते हैं, पर यह जो 6 symbols हैं, यह primary symbols हैं, these are the most frequently used symbols, flow chart के लिए आपको कोई software या फिर किसी computer की जरूरत नहीं है, आप आराम से copy और pen पे, copy पे pen की मदद से इसे बना सकते हैं, तो आप expect करें flow chart पे question, जो अपनने algorithms बनाई हैं, या तो उस पे या फिर flow chart, flow chart आपको समझ में आ गया, what is the flow chart, it is the pictorial representation of the algorithm, और pictorial में जो symbols use हो रहे हैं, वो आपकी screen को, अचलिए flow chart बना के देखते हैं, बिलकुल simple सा, जैसे कि मान लीजिए, एक minute मैं screen share off कर रहा हूं and I am moving towards the software, अपलि आपको सौफ़र समझ दिख रहा होगा, so this is the thing, जैसे मुझे flow chart बनाना है, जिसमे मुझे कुछ नहीं, बस hello print करना है, तो सबसे पहले मैं अपना terminal बनाऊंगा, like this one, और यह होगा हमेशा, जैसे अपना वो होता था था ना start, यह होता है हमेशा begin, मैं इसको copy करके paste कर देता हूं, बाद में काम लेंगे उसको, और फिर मुझे hello print करना है, तो मेरे पास दो option है, या तो rectangle या parallelogram, तो मैं parallelogram use करूंगा, क्योंकि input output के लिए वो ही use होता है, अब जो भी मुझे print करना है, तो print, या show, या display, something like this, अब मैंने align कर देता हूं, तक यह एक ही उसमें particular, मैं को hello ही print करना था तो और कुछ किसी चीज़ की तो जरो था ही नहीं, so, like this, एक उना टुका, अभी यह दे pen pencil से ज़्यादा easy होता है, something like this, अब मैं उनको flow line से connect कर देता हूं, यह से connect हो गया और, एक और flow line चीए मुझे यह से connect हो गया, ठीक है, तो यह आपका flow chart बन गया, जो कि hello print करता है, कितना easy है, आप notice कीजिए कि यह वही है जो मैंने algorithm में पढ़ा था, पर अब जो steps है, उनको मैं step 1, step 2, step 3 लिखने की बज़े symbols में लिख रहा हूं, बाकि पूरा process होई है, अभी मैंने कहा कि जिनसे algorithms miss out हो गई है, वो flow chart में algorithms का अच्छा revision कर सकते हैं, जैसे इसी चीज़ को अगर मुझे algorithm में लिखना होता हो तो कैसे लिखता है, step 1 start, step 2 print hello, step 3 end, stop, टीक है न, तो यह आपका flow chart बन गया, शिवम, yes, शिवम, comparatively easy है, क्योंकि symbols अपन को जल्दी याद हो जाते हैं, बट time consuming है, यह exam के point of use है, तो यह अपना पहले फ्रोटर, चलो अपने इसको थोड़ा और improve करते हैं, let me just remove the entirety, अपनको दो numbers का addition और subtraction दोनों करने हैं, तो again, begin, begin, इसको मैं copy करके, इसको नीचे डाल देता हूं कहीं पे भी, फिर मुझे input करना है, इनपुट के लिए मैं हमेशा rectangle यूज़ करते हैं, इसमें steps वगेरा नहीं है, so read, दो numbers हैं, तो a, b, ठीक है, read हो गए, उसके बाद, sorry, एक mistake होगी है मुस्से, इसमें calculations होगी, तो add equal to a plus b, sub equals to a minus b, calculations हमेशा rectangle में होगी, reading, writing होगी अपनी parallelogram में, तो read a, b, चीक है, और आप मुझे result प्रिंट करना है, तो फिर से एक parallelogram, print, add, sub, अब align कर दिया मैंने इनको, और इनको connector से वपन जोड़ दे, देखो, मैंने कहाता है न, top से bottom, और ये diagram हमेशा top से bottom भी जाता है, कभी ये कोशिश करके इसको कभी भी टेडा मत ले जाना, diagonal, और ये जो, आप देख रहे हो न, ये flow lines, आप देखो, ये हमेशा right angle पे turn लेती है, आप इनको कभी ऐसे arc में जूमते वे गोला में ऐसे नहीं बनाना, तीक है न, suggest prefer नहीं किया जाता है, कोशिश करके अगर आपके पास arrow keys हैं तो उनको यहां तो straight लेके जाओ 180 डिगरी पे या फिर 90 डिगरी पे turn करवा, ये आपका कौन सा हो गया, input-output, write a program to read two numbers and add and subtract them, अगर इसी चीज़ को मुझे algorithm में लिखना होता तो मैं इनको step-wise लिख लेता है, कोई भी दिक्कत किसी को flow chart में तो मुझे पूछ लेना, बस अपनको symbols याद रखने हैं, राहूल वन लूप example, बिलकुल राहूल अपन लूप का भी करेंगे, अपन if else का भी करेंगे, slowly we are moving towards the same programs जो अपनने algorithms में किया था, जैसे for example अगर मुझे simple interest calculate करना है, आप easily यहाँ पे changes कर सकते हो, तो यहाँ पर रीड ए भी लिखर का है, वहाँ पर में क्या input ले लूँगा, read principle rate or time, rectangular box में simple interest equals to principle into rate into time divided by 100, और parallelogram में print interest, इस तरह से आप flow chart बना सकते हो, तो मेरे आपको यह चीज समझ में आई होगी, चलो अब अपन एक बार if else वाला करके देखते है, if else वाले जब भी आते हैं मेरे पास, तो मैं decision boxes यूज लेता हूँ, जैसे कि मुझे check करना है कि दो numbers के बीच में, दो numbers के बीच में मुझे smallest है, वो मुझे determine करना है, तो सबसे पहले terminal begin, उसके बाद मुझे दो numbers को read करना है, read a, d, ठीक है, अब मुझे check करना है कि कौन सा number बढ़ा है, कौन सा छोटा है, तो decision लेना है मुझे, अपन ये algorithm में if else से कर रहे थे, तो यहां पर अपने पास इसका alternate है decision box, कुछ इस तरह से, और इसके अंदर लिखूंगा में a greater than b, question mark, it is a question, कि क्या a b से बढ़ा है, तो यहां पर अब दो रास्ते निकलेंगे, पहला रास्ता होगा true का और दूसरा रास्ता होगा false का, तो मैं एक पहले friendly message यहां पर add कर देता हूं, एक तो ना re-edit करने में दिक्कत होती है, इसमें, a is larger, b is larger, मैं बस दो रास्ते थे, दोनों रास्ते आ गए, तो मैंने एक को यहां put कर दिया, और एक को यहां put कर दिया, ठीक है, और यह रहा मेरा end, अब मैं इसको flow line से connect करूंगा, something like, यह इससे connect हो गया, यह इससे connect हो गया, और फिर अब आप notice करें, कि एक मुए, नाट, I'm not going to use this symbol, यह अब मेंगा करें, यह इससे झाल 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 झाल